अगर आप एक माइनर हैं, आपका एज 18 साल से कम है, या अगर आप एक पेरेंट हैं, आप अपने बच्चों का एक सेविंग अकाउंट खुलवाना चाहते हैं, तो इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं कि किस प्रकार से आप Kotak Mahindra Bank में एक माइनर के लिए सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल Bestan guide में। आज की इस कंप्लीट वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि किस प्रकार से आप Kotak Mahindra Bank में एक माइनर के लिए सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं। Kotak Mahindra Bank आपको minor account पे क्या क्या फैसिलिटी देती है, क्या क्या बेनिफिट्स रहती है, क्या क्या एलिजिबिलिटी होती है और क्या क्या डॉक्यूमेंटेशन होती है। साथ में आपको ये भी बताएंगे कि आपको यहाँ पे ऑनलाइन अकाउंट ओपनिंग कैसे करनी है। जो कंप्लीट जो प्रोसेस होगा minor account से रिलेटेड इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने वाले हैं। तो अगर आपको भी Kotak Mahindra Bank में एक माइनर के लिए सेविंग अकाउंट खोलना है तो बने रहिए इस वीडियो में। इस वीडियो को देखने के बाद आपको Kotak Mahindra Bank के minor account के बारे में जो भी कंफ्यूजन, जो भी डाउट है वो क्लियर हो जाएंगे। तो चलिए दोस्तों, फटाफट से इस वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमें पहली बार देख रहे हैं, पहली बार सुन रहे हैं, तो आप ये जो चैनल है इसे सब्सक्राइब कर सकते हैं। यहाँ पे आपको बैंकिंग और फाइनेंस रिलेटेड वीडियोस लगातार देखने को मिल जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं Kotak Mahindra Bank के बारे में। देखिए दोस्तों, Kotak Mahindra Bank आपको minor account का फैसिलिटी देता है। मतलब Kotak Mahindra Bank में आप माई जूनियर सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं जो स्पेशली माइनर के लिए डिजाइन किया गया है। सबसे पहले इस अकाउंट की हाईलाइट समझ लेते हैं कि आपको इस अकाउंट के अंदर क्या क्या बेनिफिट्स मिलता है। इस अकाउंट के अंदर जो सबसे मेन बेनिफिट्स है वो है आपके सेविंग अकाउंट पे आपको 3.5% का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके सेविंग अकाउंट पे देखने को मिल जाते हैं। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपको पर्सनलाइज्ड डेबिट कार्ड की भी फैसिलिटी मिल जाती है, तो आप माइनर के नाम पे डेबिट कार्ड भी ले सकते हैं और बड़ी आसानी से उसे इस्तेमाल भी कर सकते हैं। साथ में आपको इस अकाउंट के अंदर चेकबुक की भी फैसिलिटी मिल जाती है। अगर माइनर का एज 10 वर्ष से लेके 18 वर्ष के बीच में है तो आप स्पेशली माइनर के लिए चेकबुक भी यहाँ पे इशू किया जाता है। साथ में दोस्तों यहाँ पे इनकी जो भी डेबिट कार्ड मिलते हैं इनके प्रेफर्ड पार्टनर पे डिस्काउंट भी होते हैं, जैसे कि यहाँ पे क्लियर ट्रिप, डिस्कवरी और भी बहुत सारे इनके प्रेफर्ड पार्टनर है जहाँ पे आप इनके डेबिट कार्ड से डिस्काउंट ले सकते हैं। अगर हम ट्रांजैक्शन की बात करें तो Kotak Mahindra Bank आपको minor account पे IMPS, NEFT और यूपीआई की भी फैसिलिटी देती है। तो यहाँ पे आप इस अकाउंट से बहुत ही आसानी से फोन पे, गूगल पे वगैरह बहुत ही आसानी से चला सकते हैं। दोस्तों अगर इस अकाउंट की हम मिनिमम बैलेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको इस अकाउंट के अंदर फाइव थाउजेंड रुपीज यहाँ पे आपको मेंटेन करने होंगे। अगर आप इस पैसे को मेंटेन नहीं करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपका जो सेविंग अकाउंट है वो zero balance अकाउंट हो जाए, उस केस में यहाँ पे आप एफडी और आरडी करके अपने सेविंग अकाउंट को जीरो बैलेंस में भी यहाँ पे चला सकते हैं। अब दोस्तों हम बात करते हैं कि Kotak Mahindra Bank में minor account opening के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी है, कौन कौन से लोग इस बैंक में अकाउंट खोल सकते हैं।
देखिए, अगर आप इंडिया के निवासी हैं, इंडियन रेसिडेंट हैं और आपका एज यहाँ पे वन ईयर्स से लेके एटीन ईयर्स के बीच में है तो आप Kotak Mahindra Bank के जूनियर सेविंग अकाउंट जो स्पेशली माइनर के लिए डिजाइन किया गया है वो आप बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि आपको Kotak Mahindra Bank में एक minor saving account open करवाने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट देने होंगे। देखिए, अगर डॉक्यूमेंटेशन की बात करें तो यहाँ पे आपको Kotak Mahindra Bank में माइनर के लिए सेविंग अकाउंट ओपन करवाने के लिए यहाँ पे आपको सबसे पहले माइनर का आधार कार्ड देना होगा, साथ में आप माइनर का पैन कार्ड यहाँ पे देंगे। अगर माइनर के पास पैन कार्ड नहीं है उस केस में आप फॉर्म 16 का इस्तेमाल कर सकते हैं। फॉर्म 16 से भी आपका जो minor account है वो खुल जाएगा। अब हम बात करते हैं कि आपको अकाउंट खुलवाना कैसे है। देखिए दोस्तों, अकाउंट ओपनिंग के भी दो प्रोसेस आपको मिल जाते हैं। एक है आप अपने ब्रांच में जाके और वहां पे अकाउंट खुलवा सकते हैं। दूसरा जो है वो है Kotak Mahindra Bank आपको इनके वेबसाइट पे एक अप्लाई का फॉर्म देती है, जहां पे आप अपने बेसिक डिटेल्स जैसे कि मोबाइल नंबर, ईमेल, साथ में आप अपनी डिटेल्स फिल के वहां पे सबमिट कर देंगे और सबमिट करने के बाद कोटक के जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं वो आपको कॉल करते हैं और कॉल करने के बाद आपकी जो भी केवाईसी है उसे कंफर्म की जाती है और केवाईसी कंफर्म होने के बाद आपका जो अकाउंट होता है वो खुल जाता है। चलिए हम सीख लेते हैं कि आपको ऑनलाइन में वो फॉर्म कैसे सबमिट करना है, कैसे यहाँ पे आपको कोटक में इस अकाउंट को खुलवाना है। तो चलिए दोस्तों फटाफट से इस ट्यूटोरियल को समझते हैं।
Kotak Mahindra Bank में माइनर के लिए सेविंग अकाउंट ओपन करने के लिए सबसे पहले आप Kotak Mahindra Bank की ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाएंगे। जिस
Kotak Mahindra Bank की ऑफिशियल वेबसाइट की लिंक आपको हमारे इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो वहां से आप डिस्क्रिप्शन वाले लिंक से डायरेक्ट Kotak Mahindra Bank के इस ऑफिशियल वेबसाइट पे आ सकते हैं। यहां पे आने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाया जाता है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको एक्सप्लोर प्रोडक्ट्स वाले जब ऑप्शन पे आप जाते हैं तो यहाँ पे आपको अकाउंट्स का एक सेक्शन नजर आता है। अकाउंट्स में आपको बहुत प्रकार के अकाउंट दिखाए जाते हैं, जैसे कि saving account, current account, corporate salary account और भी बहुत सारे सेविंग अकाउंट जो आपको Kotak Mahindra Bank ऑफर करती है वो आपको यहाँ पे दिखाया जाता है। यहाँ पे हम बात करने वाले हैं सेविंग अकाउंट का और सेविंग अकाउंट में स्पेशली हम माइनर के अकाउंट की बात करने वाले हैं। तो आप सेविंग अकाउंट पे क्लिक करेंगे। जब आप सेविंग अकाउंट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे Kotak Mahindra Bank के जितने सारे सेविंग अकाउंट्स होते हैं वो आपको दिखाए जाएंगे। जैसे कि कोटक का सबसे पॉपुलर जो सेविंग अकाउंट है वो है eight one one digital saving account, जो कि एक zero balance account है और ये इंस्टेंट ओपन हो जाता है। तो ये आप आपको देखने को मिल जाता है। आप इस पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे भी आपको सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन मिलता है, junior the saving account for kids. यही जो अकाउंट है वो आपको Kotak Mahindra Bank specially minor के लिए डिजाइन किया गया है और इसी अकाउंट में आपको अपना अकाउंट खुलवाना होगा। दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले आप इस अकाउंट की कुछ हाइलाइट्स देख सकते हैं, जैसे कि आपको इस अकाउंट में ये फैसिलिटी मिल जाता है, तो यहाँ से आप इसे पढ़ सकते हैं। इस अकाउंट की जो कंप्लीट फीचर्स, बेनिफिट और एलिजिबिलिटी है वो इस वीडियो के इंट्रो में ही हमने आपको समझा दिया है। तो हमें उम्मीद है कि आप इस अकाउंट के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मिल चुकी होगी। अगर आपको ज़्यादा कुछ जानना है तो यहाँ पे आपको एक नो मोर का आइकन मिलता है, आप इस पर क्लिक करके और इस अकाउंट के बारे में कंप्लीट आप इन्फॉर्मेशन बहुत ही आसानी से ले सकते हैं। फिलहाल के लिए हम सीखते हैं कि आपको इस अकाउंट के लिए अप्लाई कैसे करना है, अकाउंट ओपनिंग की रिक्वेस्ट कैसे डालनी है। तो यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलता है अप्लाई नाउ का।
सिंपली आप अप्लाई नाउ वाले इसी बटन पे क्लिक करेंगे। जब आप इस बटन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक नया इंटरफेस खुलता है, जहां पे आपको गेट स्टार्टेड का एक ऑप्शन आ जाता है और यहाँ पे अब आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स फिल करने हैं। सबसे पहले मैं आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड करता हूं कि आपको यहाँ पे क्या-क्या डिटेल्स फिल करने हैं। सबसे पहला ऑप्शन पूछता है नेम। तो यहाँ पे दोस्तों आप जिनका भी अकाउंट खोल रहे हैं, जो भी माइनर है, आप माइनर का नेम कंप्लीट फिल करेंगे। मोबाइल नंबर का आपको एक ऑप्शन आता है, तो आपको आपके खाते से जो भी मोबाइल नंबर लिंक करानी है वो मोबाइल नंबर यहाँ पे आप फिल करेंगे। नीचे की तरफ ईमेल आईडी पूछा जाता है, तो आप माइनर का ही ईमेल आईडी फिल कर सकते हैं। और अगर आप एक गार्जियन हैं, चाहते हैं कि आपके बच्चे के अकाउंट में आपका ईमेल आईडी लिंक हो, उस केस में यहाँ पे आप अपना ईमेल आईडी फिल कर सकते हैं। ध्यान रहे कि आप, आप जो भी ईमेल और मोबाइल नंबर डालेंगे, इसी ईमेल और मोबाइल नंबर के माध्यम से बैंक आपसे कॉन्टैक्ट करती है। नीचे की तरफ आपसे आपका पिन कोड नंबर पूछा जाता है, तो यहाँ पे आप अपना पिन फिल करेंगे। पिन फिल करने के बाद सिटी का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे आप अपना सिटी इंटर करेंगे। दोस्तों सबसे नीचे की तरफ होता है एक प्रोमो कोड। दोस्तों ये उन लोगों के लिए है जो पहले कभी ब्रांच जा चुके हैं और वहां पे ब्रांच के द्वारा आपको प्रोमो कोड भी प्रोवाइड किया जाता है, तो यहाँ पे आप प्रोमो कोड फिल कर सकते हैं। ये जो प्रोमो कोड है ये ऑप्शनल है, तो आप इसे ब्लैंक छोड़ देंगे, आप इसमें कुछ नहीं फिल करेंगे। नीचे की तरफ आप इस पेज को स्क्रॉल करेंगे, जहां पे आपसे कुछ टर्म्स एंड कंडीशन ली जाती है, आप इसे टिक करेंगे और टिक करने के बाद फाइनली आप अप्लाई नाउ वाले आइकन पे क्लिक कर देंगे। सारे इन्फॉर्मेशन को कंप्लीटली फिल करने के बाद जैसे ही आप इस पेज को सबमिट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको कुछ ऐसा इंटरफेस दिखाया जाता है, जो कि Kotak Mahindra Bank की तरफ से आपको ये इंटरफेस देखने को मिलता है। आपको एक पेज डिस्प्ले होता है और यहाँ पे आपसे बताया जाता है thank you for showing interest in our products, one of our representative will get in touch with you shortly. तो दोस्तों यहाँ पे आपने जो भी अकाउंट ओपनिंग की जो रिक्वेस्ट है वो Kotak Mahindra Bank के साथ सबमिट कर दिया है। आप यहाँ पे देख सकते हो थैंक यू का एक पॉपअप आ चुका है।
तो जैसा कि यहाँ पे आपने देखा कि यहाँ पे हमने जो भी फॉर्म है उसे कम्प्लीटली फिल कर दिया है। जब आप अपनी कंप्लीट फॉर्म फिल करते हैं विद इन 48 आवर्स में आपको बैंक की तरफ से कॉल आ जाता है। बैंक की तरफ से कॉल आने के बाद आपकी जो भी रिक्वायर्ड केवाईसी डॉक्यूमेंट है, जैसे कि आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड या फॉर्म 16, वो आपको अपने बैंक में जमा करना होता है और बैंक में जमा करने के बाद आपकी जो केवाईसी होती है उसे कंप्लीट कर दी जाती है। जब आपकी केवाईसी कंप्लीट हो जाती है तो आपको इंस्टेंट आपका पासबुक मिल जाता है। साथ में आपकी जो भी वेलकम किट होती है जिसमें आपका एटीएम कार्ड और जिसमें आपका चेकबुक होता है वो आपके घर पे भेज दिया जाता है। जब आप इसे अकाउंट को खोलते हैं तो आपको इनिशियल फंडिंग में फाइव थाउजेंड रुपीज़ अपने अकाउंट में डालने होते हैं, जो आपको इस अकाउंट में मेंटेन करने होते हैं। तो दोस्तों यही जो प्रोसेस होता है वो होता है Kotak Mahindra Bank में एक minor saving account open करने के लिए, जो कि इस वीडियो के माध्यम से हमने आपको ब्रीफली एक्सप्लेन कर दिया है। हमें उम्मीद है कि हमारा ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। अगर इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई भी कंफ्यूजन है, आप फ्रीली यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको इंस्टेंट रिप्लाई दे दूंगा। इस वीडियो को हम यहीं पे खत्म करते हैं, मिलते हैं अगले किसी इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। टेक केयर, बाय बाय।